तो मैं जो ट्रेड करती हूँ वो बेसिकली वॉल्यूम बेस्ड स्टॉक रहते हैं और ऐसे स्टॉक्स नहीं रहते हैं कि जिनमें दो दिन की हरियाली हो। जो अच्छा पैसा आता है वो एक्चुअली आज भी पोजिशनल और इन्वेस्टमेंट में ही आता है। इन्वेस्ट कैसे करते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं आपको सिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, मुझसे ये पूछा गया कि मैं अपने Trading और इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियोज कैसे बनाती हूँ। जैसे ये क्वेश्चन आया है, वैसे आप भी अपना टॉपिक मुझसे पूछ सकते हैं और उसके ऊपर मैं वीडियो बना के अपनी नॉलेज ज़रूर शेयर करूँगी। मुझे बहुत अच्छा लगता है नॉलेज शेयर करने में। आप पूछिए, मैं सिखाने की पूरी कोशिश करूँगी। Related to charts, related to options, option strategies, जितना बन पड़ेगा मैं आप लोग को सिखाते रहूँगी। बट उसके लिए आपको कमेंट में लिखना पड़ेगा कि आपको कौन सा टॉपिक चाहिए, और अगर लाइक करेंगे तो मुझे ये भी पता चलेगा कि आपको क्या टॉपिक्स ज़्यादा पसंद आते हैं, तो उन्हीं पे मैं एडवांस वर्जन में भी टॉपिक्स बना सकती हूँ। कुछ ऐसे टॉपिक्स भी बना सकती हूँ कि मुझे ये समझ में आए कि भाई इसमें ज़्यादा लाइक्स मिले हैं तो इसी को थोड़ा एनहांस किया जाए और इसी को थोड़ा एडवांस वर्जन में बनाया जाए। तो ये सब अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मुझसे क्या सीखना चाहते हैं। तो मैं जो ट्रेड करती हूँ वो बेसिकली वॉल्यूम बेस्ड स्टॉक रहते हैं और ऐसे स्टॉक्स नहीं रहते हैं कि जिनमें दो दिन की हरियाली हो। ऐसे रहते हैं कि कभी वो क्रैश में आए या बहुत ज़्यादा गिर जाए तो मैं उनकी डिलीवरी भी उठा सकती हूँ। यस, वो portfolio में भी हो सकते हैं और portfolio के कुछ स्टॉक्स में Trading भी हो सकती है बेस्ड ऑन ओपन इंटरेस्ट, अगर वो एफ एंड ओ के स्टॉक हो तो फ्यूचर्स के ओपन इंटरेस्ट, ऑप्शंस के ओपन इंटरेस्ट, फिर आर एस आई बेस्ड है। तो ये जो मेरे कुछ वीडियोस में ऑलरेडी बना चुकी हूँ, तो आप नोट कर लीजिए। मेरे जो ऑलरेडी बनाए हुए वीडियोस हैं, ओपन इंटरेस्ट जिसमें फ्यूचर्स और ऑप्शंस का बताया हुआ है, इंट्राडे का कुछ एक वीडियो बनाया है, आरएसआई पे मैंने एक वीडियो बनाया है और एक मैंने अपने कुछ इंडिकेटर्स पे वीडियो बनाया है। ऐसे मैंने, वैसे तो मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, लेकिन Trading के लिए मैं ये चार पांच वीडियोस जो यूज़ करती हूँ, तो ऊपर जो आई बटन है ना, इस पर क्लिक कीजिए और ये आई बटन पे क्लिक करने पर आपको वो वीडियोस देखने को मिल जाएगा। अगेन लाइक करेंगे तो मुझे पता चलेगा, फिर मैं एडवांस टॉपिक बनाऊंगी। अब नेक्स्ट स्टेप, मैं जो भी ट्रेड लेती हूँ but natural with stop loss तो लेती ही लेती हूँ। डिसिप्लिन बहुत स्ट्रांग रखना पड़ता है, उसमें आता है प्रॉफिट भी आता है, और जब आता है तो भाई सर्टेन पोर्शन तो खुद के लिए भी चाहिए, तो वो खुद उठा लेते हैं और सर्टेन पोर्शन जो है वो इन्वेस्ट कर देते हैं। इन्वेस्ट कैसे करते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं आपको सिखा देती हूँ और इस तरीके में मज़ा भी आता है। ये तरीका यूज़ करने के लिए सबसे बड़ी बात, माइंडसेट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चाहिए। क्यों कि मेरा जो स्टाइल है इन्वेस्टमेंट का वो बहुत ही टफ डिसीजन है जो इजीली बनता नहीं है, और वो है गिरता हुआ मार्केट। जब मार्केट गिर रहा होता है तो इन्वेस्टमेंट करना जल्दी से होता नहीं है। सब ये कहते हैं कि अरे मार्केट गिर रहा है, ये मार्केट में तो नहीं जाना चाहिए। तो मैं अपना एक स्टाइल आपके साथ शेयर करती हूँ इन्वेस्टमेंट का। मेरा स्टाइल क्या है, मंथ का last day, last trading day, करीब तीन बजे के आसपास, मार्केट बंद होने के आधा घंटा पहले, जैसे अभी मार्केट साढ़े तीन बजे बंद हो रहे हैं तो तीन बजे के आसपास, आगे चल के कभी अगर ये पाँच साढ़े पाँच हुए तो पाँच बजे, जो भी है आधा घंटा पहले मैं ये देखती हूँ last trading day of the month कौन से स्टॉक जो फंडामेंटली स्ट्रांग है और जो एफ एंड ओ में है या ब्लू चिप है, ऐसे स्टॉक्स फाइव परसेंट से ज़्यादा गिर चुके हैं। जी, फाइव परसेंट से ज़्यादा अगर वो गिर चुके हैं उस महीने में तो उनको मैं बाय करती हूँ। हो सकता है वो बीस परसेंट भी गिर जाए। हाँ, अगर उस कंपनी में कोई रूमर है तो मैं उसमें बाय नहीं करूँगी। मतलब अगर उसमें कोई रूमर है या कुछ नेगेटिव न्यूज़ है तो थोड़ा डर लगता है, फिर वैसे में मैं वो मंथ उसको छोड़ दूंगी, देखेंगे क्या सिचुएशन है, मैं उसमें हाथ नहीं डालती। लेकिन अगर कंपनी स्ट्रांग है और कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं है तो उसमें इन्वेस्ट करने से मुझे बिल्कुल डर नहीं लगता। अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं मतलब आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के बारे में सीरियस हैं, और आप जैसे ही सीरियस ट्रेडर्स के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा नाइन डेज़ का technical analysis mentorship programme, जो कि थर्टीन्थ मई से शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ लाइव मार्केट को भी एनालाइज करूंगी, अपने trading setup शेयर करूंगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपके सारे डाउट्स सॉल्व करूंगी। इसमें आपको पर्सनली भी मिलने का मौका मिल सकता है, जहां पे आप डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ में। प्रोग्राम की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से ये Mentorship Program के लिए एनरोल करिए। चलिए अब वापस वीडियो में चलते हैं। एक सैंपल शेयर करती हूँ। ये है भेल, मंथली है, वन एम दिख रहा है मंथली, यहाँ पे वन एम है मंथली। अब सपोज करो मैंने यहाँ पे लिया, कितना परसेंट डाउन है? 18% डाउन है। लास्ट डे पे ले रही हूँ तो ऑलमोस्ट मुझे क्लोजिंग भाव के पास में ही मिलेगा, राइट। ऐसे करते करते ये मुझे इस महीने आ गया, ये महीने भी ये 5% से ज़्यादा आ गया, ये महीने में नहीं आया क्योंकि 3.26% ही नेगेटिव है। फिर इस महीने में आ गया 11%, फिर इस महीने में नहीं आया, फिर इस महीने में आ गया, फिर इस महीने में आ गया। अब यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी अगर ये देखे तो वो क्या कहता है कि अरे ये तो मेरा इतना गिर गया ये स्टॉक। अरे तो किसने कहा कि बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करो, प्रॉफिट में से ले रही हूँ तो ऑलमोस्ट फ्री जैसा है, एसआईपी फॉर्म में तो लिया जा सकता है ना। उसके बाद ये जब भी आता है, ये एक्यूमुलेशन किया है मैंने, और उसके बाद मैं तो नहीं जानती कि ये क्या होगा, बट कंपनी स्ट्रांग है, हमेशा से अच्छा परफॉर्म कर चुकी है, और ये जब हम करते हैं तो उसके बाद ये मज़े भी तो हम ही लेते हैं। अभी यहाँ करते करते ये देखिए, यहाँ पर 5% से ज़्यादा गिरा है, बाय हो गया, यहाँ पर 5% से ज़्यादा गिरा है, बाय हो गया। डरने वाली बात क्या है इसमें, क्योंकि कंपनी अच्छी है, कोई नेगेटिव न्यूज़ है नहीं। उसके बाद यहाँ पे नहीं गिरा 5% से ज़्यादा, अब ये बढ़ गया। बढ़ के जब ये ओवरऑल मुझे रिटर्न्स जो है एक साल में 25%, 30%, 50% देता है, या मंथ में किसी भी मंथ में 10 से 20-25% बढ़ जाता है, तो मैं पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर सकती हूँ। और फिर उन्हीं पैसों को वापस से अगर कोई स्टॉक 5% से ज़्यादा गिर चुका है मंथ के एंड में, तो उसमें बाय कर सकती हूँ। ऐसा भी चांस मिलता है, ये गारंटेड नहीं है, बट ऐसे चांस भी मिलते हैं। यहाँ पे देखिए 5% से ज़्यादा गिरा है, 7.75% ले लिया, और उसके बाद ये जो रैली है, क्या रेट है ये अप्रॉक्सीमेट 120, समझो मैंने 125 में लिया होगा, और 125 का अगर 220 देख रही हूँ मैं, 3 महीना भी नहीं हुआ है पूरा सा, तो क्या कहेंगे? ये हमेशा होगा जरूरी नहीं है। इसको बेचना कहाँ है, it is an investment portfolio. जब आपका मन करे तब बेचो, नहीं मन करे तो क्यों बेचना है। आर एस आई 70 के ऊपर है, अभी कहा था ना आर एस आई का वीडियो देखिए, तो उसमें मैंने मेंशन किया है कि आर एस आई जब 70 के ऊपर होता है तो मैं कभी भी बेचती नहीं हूँ। तो ये तो हो गया, मैंने एक सैम्पल स्टॉक बताया। और एक सैम्पल देख लेते हैं, लार्सन, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है ही है। जब भी यहाँ से कहीं भी देख लीजिए, जब भी 5% के नीचे दिखेगा मैं इसमें बाय करूँगी, कोई भी टाइम में देख लीजिए। और ट्वेंटी ट्वेंटी के में तो मुझे बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स भी मिल गए होंगे। तो ये जो प्रॉफिट है उसी में से लिया है, फ्री के शेयर्स है, तो इसलिए टेंशन वाली तो कोई बात है नहीं। और उसके बाद रखे हुए हैं, रखे हुए हैं, बेचने की ज़रूरत होगी तो बेचेंगे, या कंपनी में कोई नेगेटिव न्यूज़ आएगी तो बेचेंगे, नहीं तो हम क्यों बेचें। कभी सोचा भी होगा क्या कि ट्वेंटी ट्वेंटी में हमको ये शेयर हज़ार रुपए के भाव में मिले होंगे, जिनका भाव आज थर्टी सिक्स हंड्रेड है। तो ये कितना साल हुआ है? चार साल। चार साल आज जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो इस बात को चार साल होने को आए हैं। और इस चार साल में अगर ये ग्रोथ मिल रही है तो क्या प्रॉब्लम है? इन्वेस्टमेंट स्टॉक है और ये कोई ऐसा नहीं है कि मैंने लाखों करोड़ों के शेयर खरीदे होंगे। भाई अगर मैंने पूरे महीने में लेटर से एक रिटेल पर्सपेक्टिव से बात कर रही हूँ कि रिटेल पर्सपेक्टिव से आपके पास पच्चीस हज़ार रुपये बच गए महीने के, तो पच्चीस हज़ार को तीन चार कंपनियों में डिवाइड कर दीजिए। अगर दस हज़ार बच गए तो उनमें से एक एक दो दो शेयर ही खरीद लीजिए, वैसे वाले स्टॉक लीजिए जो एक एक दो दो भी ले लें, और ऐसे लेते जाएंगे तो वो भी तो बढ़ेंगे। हाँ, अब ये अगर कहें कि भाई मैंने तो दस हज़ार रुपये करीब महीने महीने लगाए और उसके तो इतने सिर्फ लाख दो लाख आए, तो भाई वो देखिए कि दस हज़ार के कितने आए, ये मत देखिए कि दस हज़ार का एक करोड़ नहीं आएगा। मैं ऑप्शंस नहीं बता रही हूँ, ऑप्शंस में एक करोड़ का ज़ीरो भी हो सकता है, ये दस हज़ार का एक लाख होना ईजी नहीं है, लेकिन एक करोड़ का ज़ीरो होना बहुत ईजी है, पैसा ऐसे चला जाता है। लेकिन जब हम प्रॉफिट के पैसों से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सबसे बड़ी बात है कि रात की नींद बहुत अच्छी आती है और हम लोग उसी पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्टमेंट करते हैं कि भाई ये स्टॉक गिर चुका है। प्रॉब्लम कहाँ आती है, जब वो कंटिन्यू चार पाँच महीने तक गिरते ही जाता है तो एक डर बैठ जाता है। लेकिन मैंने क्या कहा, ये मेरा स्टाइल है, माइंड बहुत स्ट्रांग चाहिए और इस स्ट्रांग माइंड से अगर मैं काम करूं तो फिर क्या प्रॉब्लम है। मैं हर महीने उसमें थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट करते रहूँगी और जब उसमें मूवमेंट आ जाएगा तो मैं वापस से जो पैसा उसमें लगाया है, जिस दिन वो पैसा फ्री हो गया, मतलब लेटेस्ट से मैंने उसमें सारा इकट्ठा करके कंटिन्यू पाँच महीने तक उसमें एकदम एक रिटेल पर्सपेक्टिव से बात करती हूँ, पाँच पाँच हज़ार के हिसाब से पाँच महीने तक पच्चीस हज़ार रुपये लगाए। अब वो पच्चीस हज़ार के जिस दिन पचास हज़ार बन जाते हैं, मैं पच्चीस हज़ार उसमें से निकाल लेती हूँ, बाकी तो फ्री के भी फ्री निकाल लिए, वो पच्चीस हज़ार के फ्री शेयर्स पड़े हैं, पड़े हैं तो पड़े हैं, उस पच्चीस हज़ार को फिर वहाँ पे लगा देते हैं जहाँ पे कोई स्टॉक गिर रहा है मोर देन फाइव परसेंट।
अब इसमें ऐसा होता है कई बार कि मेरे पास आज लिस्ट हो गई इस महीने, जैसे 2020 में हुआ था कि बहुत सारी वैरायटीज़ पाँच परसेंट से ज़्यादा गिर गई, तो फिर ऐसी सिचुएशन में मैं ये देखती हूँ कि मेरी जो लिस्ट है उसमें से सबसे ज़्यादा फॉल किस में आया है, फिर मैं वहाँ पे इन्वेस्ट करती हूँ। तो कोई स्क्रिप्ट में दस परसेंट का फॉल आया होगा, कोई स्क्रिप्ट में बीस पच्चीस तक का भी फॉल आ गया, तो मैं उनमें इन्वेस्ट कर देती हूँ। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत बड़ा फॉल आया है। सब्जेक्ट टू वहाँ पे कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं है। ओवरऑल मार्केट में फॉल आता ही है और उसके बाद ओवरऑल ग्रोथ तो ख़त्म नहीं हो गई, कंपनी तो बंद नहीं हो रही है ना, वैसा मैं स्टडी करते आई हूँ। अच्छा, ये चीज़ जो है मुझे खुद थर्टी एट इयर्स हो गए देखते हुए जिस स्टॉक को, और जो बरसों बरस से चलती आ रही है, मेरे दादाजी के टाइम से, पापा के टाइम से, ये सब देख रही हूँ मैं। वैसे स्टॉक्स तो मतलब इन्होंने हर तरह के सिनेरियो देखने के बाद भी आज तक है, जैसे टाटा स्टील है, एसीसी है, तो क्या ये स्टॉक ख़त्म हो जाएंगे इतनी आसानी से? जिन्होंने पचास साल से सौ साल से मार्केट में है, अनलेस एंड अनटिल वहाँ पे कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती है कि कंपनी डिस्ट्रॉय हो गई या कुछ और हो गया, तो कंपनी हर आदमी ग्रो करना ही चाहता है, हर एक कंपनी ग्रो करना चाहती है। तो ऐसा ही एक एग्जाम्पल अभी जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ, we are almost at Jan end, तो एक स्टॉक है जो इस महीने काफ़ी गिर चुका है। ये मंथली है, जैसे मैंने कहा मंथ में देखिए एशियन पेंट्स, और थर्टीन परसेंट गिर चुका है। मेरी इस पे नज़र है। हाँ, मैं इसे आज क्यों नहीं ले रही, दो चीज़ है। अभी थर्टी फर्स्ट को टाइम है, और भी अगर मैं आज ले लेती हूँ और ये और चार पाँच परसेंट गिर गया तो बढ़ गया, कोई बात नहीं, छूट जाएगा, कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये और चार पाँच परसेंट नीचे हाथ आता है तो जितना नीचे मैं लूँगी तो ग्रोथ उतना ज़्यादा मिल भी सकता है ना मुझे। देखिए ना, जब भी गिरता है उसके बाद यहाँ गिरा ग्यारह परसेंट, यहाँ पे गिरा पाँच छः परसेंट, और फिर एक ही महीने में तेईस परसेंट ऊपर ले लिया। तो मतलब यहाँ पर भी लिया, यहाँ पे भी लिया और ये ले लिया तेईस परसेंट, फिर गिरा सात परसेंट, ये नहीं आया, यहाँ पे गिरा ग्यारह परसेंट और फिर वापस कंटिन्यू इसी बार में ले लिया। तो इस तरह से अगर मैं करते जाऊं तो क्या ये स्टॉक ख़राब है? फंडामेंटली तो स्ट्रांग है ही ना। तो इस तरह से मैं अपना Trading का जो portfolio है वो ट्रेड जो करती हूँ उसका मैंने सिस्टम बताया कि वो मैं ओपन इंटरेस्ट के बेस पे सब पे स्टडी करती हूँ, charts के बेस पे स्टडी करती हूँ और इंट्राडे पे बहुत ज़्यादा मेरा फोकस नहीं है, है मैं ना नहीं कहूँगी इंट्राडे भी करती हूँ, लेकिन इंट्राडे में क्या होता है ना कि कभी खुशी कभी गम, आते रहता है जाता रहता है। बहुत बड़ा आएगा तो बहुत बड़ा जाएगा भी, लेकिन आता है थोड़ा बहुत, I am happy. अब वो थोड़ा बहुत हर एक की लैंग्वेज में अलग होता है। जो अच्छा पैसा आता है वो एक्चुअली आज भी पोजिशनल और इन्वेस्टमेंट में ही आता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के लिए जो पेशेंस चाहिए वो बहुत ही स्ट्रांग चाहिए। मेरा Trading और इन्वेस्टमेंट स्टाइल दोनों मैंने आपके साथ शेयर किया है। और आपको टॉपिक्स चाहिए तो कमेंट में लिखिए, मैं बनाऊंगी। Thank you.